हेलो दोस्तों, Techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहां पर दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Realme 7 Pro के December मंथ के न्यू अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट दोस्तों आपके मोबाइल में कब मिलेगा और क्या बग्स फिक्स हुए हैं, कौन से फीचर्स ऐड हुए हैं और realme UI 2.0 के न्यू अपडेट कब तक मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। यहाँ पर फाइनली Realme वालों ने realme 7 Pro के अंदर एक और दिसंबर मंथ का न्यू अपडेट रोल आउट कर दिया है दोस्तों। यहाँ पर देखेंगे न्यू अपडेट का जो वर्जन है A.25 है। Then Realme 7 Pro का मॉडल नंबर RMX 2170 है। यहाँ पर दोस्तों इसका OTA update का साइज तो मुझे पता नहीं है, लेकिन इसका जो मैनुअली अपडेट है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ दोस्तों। और मैनुअली अपडेट का साइज 3.84 GB का समथिंग है दोस्तों। तो आप अगर मैनुअली अपडेट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप वहां पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों Realme 7 Pro का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की, चेंज लॉग की, कि क्या फीचर्स ऐड हुए हैं और कौन से बग्स फिक्स हुए हैं। तो सबसे पहले चेंज की बात करें दोस्तों तो सिक्योरिटी के अंदर दिसंबर फिफ्थ 2020 का लेटेस्ट एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच मिलता है दोस्तों। दिसंबर का अपडेट है और दिसंबर का ही सिक्योरिटी पैच मिलता है, ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर दोस्तों ऑप्टिमाइजेशन किया है, optimize the clarity of the front camera. Front camera में दोस्तों क्लियरिटी दिए हैं जिससे कि फोटो आपका, इमेज आपका और भी अच्छा और शार्प दिखाई देगा दोस्तों। देन अगले चेंज की बात करें तो यहाँ पर सिस्टम के अंदर अपडेट गेम स्पेस, यहाँ पर दोस्तों गेम स्पेस को अपडेट किया है, न्यू वर्जन मिला है दोस्तों गेम स्पेस का। उसके बाद बात करें दोस्तों सिस्टम के अंदर ही fix the issues that importing contact via Bluetooth sharing fails in some scenario. यहाँ पर दोस्तों कॉन्टेक्ट जो है इंपोर्ट करने पर प्रॉब्लम होता था ब्लूटूथ शेयरिंग के टाइम में, उसे यहाँ पर फिक्स किया है दोस्तों। साथ ही दोस्तों fix the issues that the volume can not be adjust when connected to a Bluetooth handset in some scenario. इसका मतलब दोस्तों अगर आप यूज करते हैं ब्लूटूथ हैंडसेट, हेडफोन या एयरबड्स वगैरह, तो कुछ सिचुएशन ऐसा होता था दोस्तों जिसमें वॉल्यूम जो है एडजस्टमेंट नहीं होता था, कम या ज्यादा नहीं हो पाता था, उसे यहाँ पर फिक्स कर दिया है दोस्तों। तो ये था दोस्तों Realme 7 Pro के A.25 वाला अपडेट का चेंज लॉग जो कि ऑलरेडी रोल आउट होना चालू हो गया है दोस्तों ए डॉट ट्वेंटी थ्री वाले यूजर के लिए। अब जहां तक बात है Realme UI 2.0 के अपडेट की, तो मैं आपको बता दूं Realme 7 Pro के लिए Realme UI 2.0 का अपडेट जो है ऑलरेडी रोल आउट होना चालू हो गया है। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों इसके फर्स्ट बैच, सेकंड बैच और थर्ड बैच की। अब जहां तक बात है दोस्तों इसके फोर्थ बैच अपडेट की, तो यहाँ पर दो चीज हो सकते हैं दोस्तों, या तो आपको fourth batch early access update मिल जाएगा या तो फिर ओपन बीटा अपडेट जो है मिल जाएगा दोस्तों। इसीलिए दोस्तों ये ए डॉट ट्वेंटी फाइव वाला अपडेट जो है रोल आउट किया है, जिससे कि जो भी बग्स वगैरह रहेगा Realme UI 1.0 में उसे फिक्स कर सके, जिससे आपको Realme UI 2.0 update करने में कोई परेशानी ना हो। तो अभी दोस्तों ए डॉट ट्वेंटी फाइव वाला अपडेट जो है रोल आउट होना चालू हो गया है Realme 7 Pro के लिए। दोस्तों ये अपडेट मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर नहीं मिला होगा दोस्तों तो वन वीक वेट कर लो, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये मिल जाएगा। तो दोस्तों बस इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।